नमस्कार दोस्तों, ONO Study YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। और आज हम नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे जो इंट्रोडक्टरी CLASS से आगे का है, और वो टॉपिक है हमारा प्रस्तावना। क्योंकि संविधान की शुरुआत प्रस्तावना से हुई थी। किसी भी देश का संविधान जब आप देखेंगे तो उसकी शुरुआत प्रस्तावना से ही होती है। तो आज हम सबसे पहले समझेंगे कि प्रस्तावना होता क्या है या संविधान में प्रस्तावना किसे कहते हैं। तो हमारा जो विषय होगा आज का वो होगा प्रस्तावना। प्रस्तावना, इसको इंग्लिश में हम प्रियम्बल बोलते हैं। प्रियम्बल, ये प्रस्तावना क्या होती है? जब हम किसी एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं कि जब हम किसी किताब को, अच्छी राइटर की किताब होती है तो हम उसको देखते हैं, उसमें एक आमुख लिखा होता है या जो लेखक होता है, जो किताब लिखता है, उसमें जो अपना बहुमूल्य समय वो देता है, दस साल बीस साल जो भी उसने समय दिया है, तो उस किताब में समाज के लिए वो कुछ बताना चाहता है, कुछ नियम होंगे या कुछ अवधारणाएँ होंगी तो वो समाज को बताना चाहता है। किताब इतना समय दिया है तो उसमें वो उस किताब का जो उसने लिखी है उसका एक संक्षिप्त वर्णन, यानी कि शॉर्ट फॉर्म में वो परिचय की भांति आमुख या भूमिका में लिखता है कि उपरोक्त किताब में फला फला चीज़ दी गई है, उपरोक्त किताब में या इस किताब में ये चीज़ें हैं छोटी छोटी कि इसमें अध्याय एक में एक है, अध्याय दो में यह है, तो इस प्रकार की चीज़ें वो प्रस्तावना में डालता है, आमुख में डालता है। ऐसे ही जब हम संविधान में देखते हैं तो संविधान की जो प्रस्तावना होती है तो वो भी संविधान के आदर्शों, लक्ष्यों के साथ-साथ कई विभिन्न उसके जो उसमें वर्णित है चीज़ें उनको बताती है कि संविधान किन आदर्शों को लेकर चल रहा है और किन उद्देश्यों को प्राप्त करना चाहता है या किन लक्ष्यों को प्राप्त करना चाहता है, उपरोक्त का वर्णन उसमें किया जाता है। साथ ही साथ उसमें उस देश के संबंधित शासन का स्वरूप भी बताया जाता है। जैसे जब हमने आपको संविधान की परिभाषा बताया था तो उसमें एक शासन की बात हुई थी कि सम, जो संविधान है वो एक कानूनों का प्रावधान है या दस्तावेज है जिसमें उस देश से शासन संचालित करने का जो नियम है वो वर्णित होते। तो उसमें एक सबसे महत्वपूर्ण बात है कि उसमें शासन का स्वरूप भी वर्णन किया जाता है कि शासन कैसे चलाया जाएगा, शासन का स्वरूप क्या होगा। तो दूसरी बात क्या है उसमें कि शासन का स्वरूप क्या होगा, ये भी उसमें मेंशन किया जाता है। और जो प्रस्तावना की जो एक और महत्वपूर्ण बात है वो है कि इसमें संविधान लागू होने की, संविधान लागू होने की तिथि का भी जिक्र किया जाता है, संविधान लागू होने की तिथि का भी वर्णन किया जाता है। तो ऐसे हमने देखा कि संविधान में की जो प्रस्तावना होती है उसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं। अगर इसको हम समराइज करके लिखना चाहें परिभाषा के तौर पर तो हम लिख सकते हैं ऐसे कि प्रस्तावना एक भूमिका या आमुख की भांति होती है। प्रस्तावना एक भूमिका या आमुख की भांति होती है जिसमें उस देश का शासन का स्वरूप तथा उस संविधान के लक्ष्यों, आदर्शों व उद्देश्यों का वर्णन होता है। साथ ही साथ संविधान लागू होने की तिथि का भी वर्णन किया जाता है। इसको ही हम प्रस्तावना कहते हैं। अगर आपसे कोई पूछता है कि प्रस्तावना पर तुमने इतना इतना लंबा लंबा बोला, हमें बताओ कि प्रस्तावना क्या होती है, तो हम ये परिभाषा बता सकते हैं कि प्रस्तावना एक भूमिका या आमुख की बात होती है जो उस देश के संविधान के लक्ष्यों, आदर्शों, उद्देश्यों को बताती है। इसके साथ ही उस देश के शासन का स्वरूप को भी बताती है कि उस देश में कैसा शासन होगा और उस देश में संविधान कब लागू हुआ था। तो हमने इसमें देखा कि हमने क्या चीज़ें देखी कि प्रियम्बल हमको किन चीज़ों को बताती है, तीन चीज़ों को। ये प्रियम्बल है वो हमको तीन चीज़ों को बताती है। सबसे पहली बताती कि जो संविधान है उसके आदर्श क्या है, किन आदर्शों को लेकर चल रहा है, किन उद्देश्यों को लेकर चल रहा है। उद्देश्य को भी बताती है, लक्ष्य को भी बताती कि क्या लक्ष्य होंगे। दूसरा बताता है कि शासन, शासन का स्वरूप क्या होगा। तीसरा बताता है संविधान लागू होने की तिथि। क्या बताता है? संविधान लागू होने की तिथि, संविधान लागू होने की तिथि। प्रस्तावना इन चीजों को बताती है। अब हम आराम से इसको लिख सकते हैं कि प्रस्तावना क्या है या किसको कहते हैं। ये एक आमुख की भांति होती है, हमने बताया आमुख की, आमुख की भांति बोल सकते हैं या भूमिका की भांति होती है। ये तो हो गई प्रस्तावना की बात। अब हम देखते हैं कि भारतीय संविधान में प्रस्तावना क्या है? जब हम भारतीय संविधान को देखते हैं तो उसमें संविधान में जो भारतीय संविधान में जो प्रस्तावना लिखी गई है उसमें प्रस्तावना शब्द का यूज ही नहीं किया गया। तो ये तो मतलब घोर आश्चर्य की बात है कि हमने टॉपिक जो स्टार्ट किया है वो हमने प्रस्तावना से स्टार्ट किया कि हम प्रस्तावना पढ़ने जा रहे हैं, लेकिन अभी हमने कहा कि जब हम भारतीय संविधान के को पढ़ते हैं तो उसमें प्रस्तावना शब्द का प्रयोग नहीं किया गया। तो आइए देखते हैं कि उसमें किस शब्द का प्रयोग किया गया है। जब हम उसमें देखते हैं कि किस शब्द का प्रयोग किया गया है तो हम प्रियम्बल को देखते हैं। जब हम भारतीय संविधान का जो प्रियम्बल है उसको देखते हैं तो उसमें आप पाएंगे कि उद्देश्य का वर्ड का प्रयोग किया गया है। किस शब्द का प्रयोग किया गया है? उद्देश्य का। ये देखिए यहाँ लिखा है उद्देश्य का। ये देखिए ऊपर लिखा है भारत का संविधान। जब आप देखेंगे तो ऊपर क्या लिखा है? ये लिखा है भारत का संविधान और नीचे क्या लिखा है? उद्देश्य का। तो प्रस्तावना क्यों नहीं है भारत के संविधान में? उद्देश्य का शब्द का प्रयोग क्यों किया गया है? प्रस्तावना क्यों नहीं है? हमने अभी जो टॉपिक स्टार्ट किया वो किया है प्रस्तावना से, लेकिन हमारे संविधान में ही प्रस्तावना नहीं है। ऐसा नहीं है कि नहीं है, उसका स्वरूप अलग है, उसका नाम अलग है। उसकी जगह हमने शब्द किया है उद्देश्य का शब्द का। किसका? उद्देश्य का। क्यों किया है इसको समझने के लिए हमें थोड़ा सा इतिहास में जाना पड़ेगा। इतिहास में जाना पड़ेगा कि कहाँ से हमने उद्देश्य का शब्द लिया है। इसको समझने के लिए हमें थोड़ा सा इतिहास में जाना पड़ेगा और इतिहास का वो तथ्य जानना पड़ेगा जहाँ से उद्देश्य का शब्द निकला है। तो आइए हम समझते हैं कि ये उद्देश्य का शब्द कहाँ से आया। जब हमारा संविधान बन रहा था तो संविधान किसने बनाया था? संविधान सभा ने। जब संविधान सभा ने बनाया था तो जो संविधान सभा थी उसकी जो पहली बैठक हुई थी वो हुई थी 9 दिसंबर 1946 को। इसकी ये पहली बैठक हुई थी। आप जानते हैं कि दूसरी बैठक 11 दिसंबर 1946 को हुई थी और तीसरी बैठक जानते हैं ये हुई थी हमारी तेरह दिसंबर को, तेरह दिसंबर 1946 को। ये डेट महत्वपूर्ण है, इसको ध्यान में रखिएगा। यहीं से आपको पता चलेगा कि उद्देश्य का शब्द कहाँ से आया। ये दो हैं, इन दोनों को जो संविधान सभा बनी थी उसकी कार्यकारी संरचना की फला सदस्य को ये काम करना है, फला व्यक्ति को ये काम करना है, तो इसमें कार्यों का बंटवारा और जो संविधान सभा का जो ऑफिशियली काम था वो इन दो डेटों को किया गया, इन दो दिनांक को या इन दो तारीख को किया गया कि फला व्यक्ति ये करेगा, फला व्यक्ति के पास ये पद होगा, ये सचिव होंगे, ये अध्यक्ष होंगे, तो इस तरह के इन दो डेटों को किया गया। तो हम देखते हैं कि इन तो अब सबसे महत्वपूर्ण जो डेट बचती है वो बचती है हमारे पास तेरह दिसंबर। इस डेट को, इस डेट को क्या हुआ कि संविधान सभा जब एकत्रित हुए, संविधान सभा के जब सदस्य एकत्रित हुए, तो नेहरू जी, पंडित जवाहरलाल नेहरू, हमारे देश में दो नेहरू हुए हुए, एक मोतीलाल नेहरू हुए हैं, एक पंडित जवाहरलाल नेहरू, उनके ही बेटे थे मोतीलाल नेहरू के। तो जब हम संविधान सभा बना रहे थे, या जब हम संविधान सभा का गठन हुआ, उसी समय जब जो लोग सदस्य हुए थे, तो नेहरू ने उनके सामने एक विचार रखा। वो विचार रखा, जैसे हमने कहा था अभी कि जब कोई लेखक लिखता है तो उसके कुछ उद्देश्य होंगे, कुछ आदर्श होंगे, तो इसी के प्रकार नेहरू ने संविधान सभा के सामने ये प्रश्न रखा कि जो संविधान बनाने की, जो संविधान बनाने के लिए हम एकत्रित हुए हैं, जो संविधान सभा का गठन किया गया है, जिस संविधान सभा के लिए जो संविधान हमको बनाना है, कि उसके कुछ उद्देश्य होंगे, उसके कुछ लक्ष्य होंगे और कुछ आदर्श होंगे। तो उन्हीं उद्देश्यों, उन्हीं लक्ष्यों और आदर्शों को उन्होंने संविधान सभा के सामने रखा और एक प्रस्ताव रखा जिसको हम कहते हैं, क्या कहते हैं, उद्देश्य प्रस्ताव। उन्होंने संविधान सभा के सामने एक उद्देश्य प्रस्ताव रखा, यानी कि ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन संविधान सभा के सामने रखा उन्होंने ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन। इस प्रस्ताव में जो प्रस्ताव था उसमें संविधान के उद्देश्यों, लक्ष्यों, उसमें क्या-क्या होगा, उन्हीं सब बातों का जिक्र किया हुआ था। इस उद्देश्य प्रस्ताव को संविधान सभा ने बाईस जनवरी कब? 22 जनवरी 1947 को स्वीकार कर लिया। 13 दिसंबर को नेहरू जी ने संविधान सभा के सामने क्या रखा? ये उद्देश्य प्रस्ताव रखा, इसको रखा। इसमें संविधान के जो हमने अभी बताया कि क्या आदर्श होंगे, क्या लक्ष्य होंगे उसके, क्या उद्देश्य होंगे, किन उद्देश्यों को लेकर वो चलेगा, उपरोक्त सभी का उन्होंने एक प्रस्ताव पर रखा और इसको हमने कहा उद्देश्य प्रस्ताव। और इस उद्देश्य प्रस्ताव को संविधान सभा ने 22 जनवरी 1947 को स्वीकार कर लिया जाता है। संविधान सभा ने इसको स्वीकार कर लिया 22 जनवरी 1947 को। अब प्रश्न उठता है कि इस उद्देश्य प्रस्ताव को संविधान में कहाँ स्थान दिया जाए? क्या प्रश्न उठता है संविधान सभा के सामने कि जो नेहरू जी ने उद्देश्य प्रस्ताव रखा है उसको संविधान में कहाँ स्थान दिया जाए या कहाँ रखा जाए? तो जब संविधान सभा के द्वारा, अब देखना कि जब संविधान सभा ने इस उद्देश्य प्रस्ताव का विश्लेषण किया तो उन्होंने पाया कि इसमें उन सभी बातों का जिक्र है जो एक प्रस्तावना में होती हैं, उद्देश्य प्रस्तावना में होती हैं, जो किसी संविधान के प्रस्तावना में होती है। ऐसी ही बातें, ऐसी ही नियम, ऐसी ही भाषा इस उद्देश्य प्रस्ताव में लिखी थी। इसलिए नेहरू के सम्मान में इस उद्देश्य प्रस्ताव से हमने शब्द लिया है उद्देश्य का, क्योंकि वो उद्देश्य प्रस्ताव से निकली हुई थी। उद्देश्य का, इसी उद्देश्य प्रस्ताव से ही उद्देश्य का निकली हुई थी। तो हमने क्या शब्द लिखा? उद्देश्य का। अग, अगर कोई बोलता है कि भारत के संविधान में प्रस्तावना नहीं है, प्रस्तावना है लेकिन उसका नाम उद्देश्य का है। हम आशा करते हैं कि आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि हमारे संविधान में उद्देश्य का शब्द कहाँ से लिया गया। ये उद्देश्य प्रस्ताव से लिया गया है जो नेहरू ने 13 दिसंबर 1946 को संविधान सभा के सामने रखा था। अब हम देखते हैं कि <clears throat> कुछ प्रस्तावना से कुछ छोटे-छोटे तथ्य उनको भी समझ लेते हैं, फिर हम प्रस्तावना को देखेंगे कि क्या लिखा है प्रस्तावना में और उसके एक-एक शब्द का बारीकी से देखेंगे कि उसका मतलब क्या होता है, प्रत्येक शब्द का मतलब क्या होता है, क्योंकि उसमें पूरे संविधान का दर्शन है। यानी कि प्रस्तावना एक संविधान का दर्शन है। अगर आप प्रस्तावना को अच्छे से समझ जाते हैं तो आप पाएंगे कि पूरे संविधान को समझ लेंगे आप, क्योंकि वो उसका सार है। जैसे वेदों का सार, उपनिषदों का सार गीता है, जो भगवत गीता है वो वेदों और उपनिषदों का सार है, उसी प्रकार पूरे संविधान का सार आपको प्रस्तावना में मिलेगा। इसलिए प्रस्तावना को बहुत अच्छे से समझना जरूरी है। इसलिए हम उसके एक-एक शब्द को बारीकी से और थोड़ा गहराई में जाकर देखेंगे कि इसका क्या मतलब है। तो सबसे पहले हम इसके कुछ बिंदु हैं उनको जान लेते हैं। वो बिंदु क्या हैं हम जानते हैं कि इनको हटा देते हैं अपन। वो बिंदु है कि प्रस्तावना कहाँ से ली गई है। प्रश्न आता है एग्जाम में कि प्रस्तावना कहाँ से ली गई है। तो हम जानते हैं कि विश्व में सबसे पहला जो लिखित संविधान आया था वो अमेरिका का आया था। विश्व में सबसे पहला संविधान कहाँ का आया था? वो आया था अमेरिका का। तो जो प्रस्तावना है वो अमेरिका से ली गई है। तो हम कहते हैं कि जो प्रस्तावना है वो कहाँ से ली गई? यूएसए से। फिर कभी-कभी प्रश्न आ जाता है कि जो संविधान में जो प्रस्तावना है या जो प्रियम्बल है उसका शिल्प, हम क्या बोल रहे हैं, उसका शिल्प, उसकी भाषा, ये तो हो गया कहाँ से। फिर दूसरा भाषा है कि उसका शिल्प, उसकी भाषा कहाँ से ली गई, तो इसका उत्तर है ऑस्ट्रेलिया। क्या है? ऑस्ट्रेलिया। ये दो तथ्य थे, ये हमको जानना है। अब कुछ तथ्य बचते हैं कि क्या संविधान में ऐसा कोई प्रावधान है कि प्रस्तावना में संशोधन किया जा सकता है, या इसको सीधा कहें कि क्या प्रस्तावना में संशोधन किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता। एक ये प्रश्न आ सकता है। दूसरा प्रश्न हो सकता है कि प्रस्तावना संविधान का भाग है या नहीं है। क्या संविधान प्रस्तावना का जो प्रस्तावना है वो संविधान का आधारभूत ढांचा है या नहीं है। तो इस तरह के प्रश्नों को जब हम पूरी प्रस्तावना को पढ़ लेंगे एक समग्र तरीके से, तब हम जाके उसका लास्ट में एक विश्लेषण करेंगे और उस विश्लेषण में हम इन्हीं प्रश्नों के उत्तर जानेंगे कि प्रस्तावना में संशोधन किया जा सकता है या नहीं, या प्रस्तावना में अभी तक कितनी बार संशोधन किया गया है, क्या प्रस्तावना भारतीय संविधान का भाग है या नहीं। तो इन्हीं प्रश्नों के उत्तर जब हम प्रस्तावना को समग्र तरीके से विश्लेषण कर लेंगे और उसको पढ़ लेंगे तो हम उसको जानेंगे। तो अब हम देखते हैं कि भारत के संविधान में जो प्रस्तावना लिखी है उसमें क्या लिखा हुआ है। तो इसको समझने के लिए हमको प्रस्तावना चलते हैं। तो हम <clears throat> देखते हैं कि प्रस्तावना देखते हैं। ये प्रस्तावना है हमारी, इसमें लिखा हुआ कि जब आप देखेंगे तो इसमें लिखा हुआ है, पहली लाइन लिखी है कि हम भारत के लोग। पहली लाइन क्या लिखी हुई है? हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक, राजनैतिक न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, प्रतिष्ठा और अवसर की समता प्राप्त कराने के लिए उन सब में व्यक्ति की गरिमा, राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंधुता को बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर उन पचास यानी कि 1949 मित, अब जब हम उसमें लिखा है कि मिति मिति मार्ग शीर्ष शुक्ल सप्तमी संवत 2006 विक्रमी को एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित, आत्मर्पित करते हैं। ये हमारे संविधान की प्रस्तावना है जो पूरे संविधान का दर्शन है। इसमें आप पूरे संविधान की हर एक चीज को बखूबी तरीके से, स्पष्ट तरीके से देख सकते हैं।
अब हम देखते हैं कि हम जब इसको पढ़ेंगे प्रस्तावना को, तो इसमें तीन चीज़ें हमको मुख्य रूप से जो हमने कहा था जैसे कि उसमें क्या होगा, उसमें कुछ हमने जब परिभाषा देखी थी उसमें क्या था कि प्रस्तावना क्या होती है, किन उसमें उद्देश्य होते हैं, उसमें आदर्श होते हैं, उसमें लक्ष्य होते हैं। और दूसरा पॉइंट देखा था हमने कि उसमें शासन का स्वरूप होता है। तो अब देखते हैं कि इसमें शासन का स्वरूप कहाँ है। जब हम शासन के स्वरूप को देखते हैं तो उसमें देखते हैं कि भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, भारत एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न देश है। समाजवादी शासन का स्वरूप कैसा होगा? समाजवादी होगा। पंथ निरपेक्ष, पंथ निरपेक्ष शासन, लोकतंत्रात्मक गणराज्य, लोकतंत्र गणराज्य, तो ये शासन का स्वरूप होगा। जब हम इसको और आगे पढ़ेंगे तो हम देखेंगे कि संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न का मतलब क्या होता है, समाजवादी का मतलब क्या होता है, भारतीय समाजवाद क्या है, क्या ये औरों से विशिष्ट है या जो समाजवाद है जो भी एक विचारधारा के रूप में है उसी की भांति है। लोकतंत्र गणराज्य, क्या लोकतंत्र और गणराज्य में कोई अंतर है? तो इन बातों को समझेंगे। हमने कहा था कि उसमें कुछ आदर्श हैं, तो हम देखते हैं जब इसको पढ़ते हैं तो उसमें लिखा है कि सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक न्याय, न्याय, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म, उपासना की स्वतंत्रता। एक आदर्श क्या हो गया उसका न्याय, दूसरा आदर्श क्या होगा स्वतंत्रता, फिर लिखा है प्रतिष्ठा और अवसर की समता। हम देखते हैं कि एक और आदर्श मिल गया समता। फिर हम देखते हैं कि व्यक्ति की गरिमा, इंडिविजुअल इंटीग्रिटी, इंडिविजुअल इंटीग्रिटी, व्यक्ति की गरिमा, राष्ट्र की एकता और अखंडता। क्या एकता और अखंडता समान है या अलग-अलग हैं, इनका भी जिक्र किया गया है। अब हम इसमें सबसे जो महत्वपूर्ण बात है वो हमने लास्ट में देखा था कि जो संविधान लागू होने की तिथि का विवरण, जब हम अंग्रेजी कैलेंडर देखते हैं तो उसमें 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास लिखा होगा था, 26 नवंबर 1949। लेकिन जब हम इसको हिंदू कैलेंडर के अनुसार देखते हैं तो उसमें देखते हैं कि क्या लिखा है, मिति मार्ग शीर्ष, मार्ग शीर्ष का महीना होगा, किसका होगा? मार्ग शीर्ष का।
मार्गशीर्ष का महीना होगा, सब शुक्ल सप्तमी, शुक्ल पक्ष होगा, शुक्ल सप्तमी, यानी कि हिंदू जो कैलेंडर होता है उसमें दो माह होते हैं, एक हो उसमें दो पक्ष होते हैं, जैसे कि एक होता है कृष्ण पक्ष, एक होता है शुक्ल पक्ष। जब हम इसमें देखते हैं कि जो शुक्ल सप्तमी है वो एक चांद वाला पक्ष है, चांद धीरे धीरे बढ़ रहा होता है, यानी कि उजाला था, तब हमारा संविधान लागू हुआ था। हमारा संविधान कब लागू हुआ था? चांद धीरे धीरे बढ़ रहा था, यानी कि उजाले वाला पक्ष होगा। शुक्ल सप्तमी संवत 2006 विक्रमी, यानी कि उस समय 2006 होगा विक्रम संवत के अनुसार। तो मार्गशीर्ष माघ का महीना होगा, शुक्ल सप्तमी यानी शुक्ल पक्ष की सप्तमी होगी, चांद धीरे धीरे बढ़ रहा होगा पूर्णता की ओर। वैसे ही हमारा संविधान लागू हुआ था उजाले में, चांद वाले पक्ष में। विक्रमी संवत 2006, उस समय विक्रम संवत के अनुसार क्या होगा? 2006। 26 नवंबर उनपचास, ये तो सभी को पता होती है, लेकिन हमारे संविधान में हमको भारतीय संस्कृति के अनुसार ये पता होना चाहिए कि क्या लिखा हुआ है। हमने इसको पढ़ लिया। जब हम इसको डीकोड करेंगे या इसको अच्छे से हमको लिखना होगा तो हम इसमें देखते हैं कि हमने देखा था कि क्या-क्या आएगा, तो इसको समझने के लिए हम इसको आगे देखते हैं। इसको देखेंगे हम तो हम इसमें देखते हैं कि क्या देखते हैं, हम यहाँ लिखेंगे प्रस्तावना। हमने पहली चीज़ क्या देखी थी उसमें, हमने पहली चीज़ इसमें देखी थी कि सत्ता का स्रोत क्या होगा। जब हम यहाँ लिखते हैं तो हम यहाँ लिखेंगे सत्ता का स्रोत। सत्ता का स्रोत क्या है, सत्ता का स्वरूप क्या है, यानी कि जो सत्ता है उसका स्वरूप क्या होगा, यानी कि शासन का स्वरूप क्या होगा। फिर देखा था हमने कि सत्ता के उद्देश्य क्या है, सत्ता के उद्देश्य यानी कि पर्पज ऑफ अथॉरिटी क्या है, पर्पज ऑफ अथॉरिटी क्या है, नेचर ऑफ अथॉरिटी क्या है, सोर्स ऑफ अथॉरिटी क्या है, सोर्स ऑफ अथॉरिटी, सत्ता का स्वरूप क्या है और सत्ता के उद्देश्य क्या है। इन तीनों भागों में हम प्रस्तावना को बांट सकते हैं अध्ययन की दृष्टि से जब हम इसको पढ़ेंगे।
देख लेंगे। अब हम देखते हैं कि हमने देखा था कि सत्ता का स्रोत क्या है। जब हम इसके पीछे जाएंगे प्रस्तावना तो हमने देखा था कि हम भारत के लोग, हम भारत के लोग, तो इसको शक्ति कहाँ से मिलती? हम भारत के लोग से। तो सोर्स ऑफ अथॉरिटी क्या हो गया? जब हम सोर्स ऑफ अथॉरिटी की बात करते हैं तो सोर्स ऑफ अथॉरिटी हो गया जनता। क्या हो गई? जनता। और जनता को ही हम मानते हैं लोक प्रभुता। अभी देखेंगे कि लोक प्रभुता का विचार कहाँ से आया। लोक प्रभुता ये हो गया सत्ता का स्वरूप। हम भारत के लोग, हमारी प्रस्तावना यहीं से शुरू होती है, हम भारत के लोग से। ठीक है, अब देखते हैं कि सत्ता का स्वरूप। सत्ता के स्वरूप में हमने क्या देखा था कि संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न। तो एक क्या हो गया इसमें? संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न। दूसरा हमने देखा था इसमें क्या देखा था कि समाजवादी पंथ निरपेक्ष। दो शब्द क्या मिले हमको? पहला मिला कि शासन का स्वरूप कैसा होगा? समाजवादी होगा। फिर देखा हमने कि पंथ निरपेक्ष होगा, पंथ निरपेक्ष। फिर हमने देखा था उसमें क्या लिखा था? लोकतंत्रात्मक। शासन का स्वरूप कैसा होगा? लोकतंत्रात्मक होगा, लोकतंत्रात्मक। और फिर हमने क्या देखा था उसमें? गणराज्य होगा। तो ये होगा हमारे सत्ता के स्वरूप कि सत्ता का स्वरूप कैसा होगा। अब देखते हैं कि सत्ता के उद्देश्य क्या है। मान लो हमारे प्रधानमंत्री जी भूल जाएं कि हम किस लिए प्रधानमंत्री बने हैं, या मोटा भाई जो गंजे गंजे हैं वो भूल जाएं, मोटा भाई से मेरा तात्पर्य जो अपने होम मिनिस्टर हैं, वो भूल जाएं कि हम किस लिए बने हैं, तो उनको प्रस्तावना पढ़नी चाहिए, दिन रात पढ़नी चाहिए, सुबह शाम पढ़नी चाहिए कि हमारा, हम क्यों बने प्रधानमंत्री, हम क्यों बने होम मिनिस्टर। नेताओं को ये पढ़नी चाहिए क्योंकि उनको पता चलेगा कि हमें क्या करना है क्या नहीं करना। उसमें लिखा है, सबसे पहला आदर्श क्या लिखा है उसमें? न्याय, स्वतंत्रता, समता, व्यक्ति की गरिमा, राष्ट्र की एकता और अखंडता। तो इसमें क्या होगा? तो इसमें सबसे पहले क्या लिखेंगे हम? न्याय। दूसरा क्या लिखेंगे? स्वतंत्रता।
तीसरा क्या लिखेंगे? समता। फिर लिखेंगे व्यक्ति की गरिमा, व्यक्ति की गरिमा। और फिर क्या लिखते हैं कि एकता व एकता और अखंडता, क्योंकि दोनों अलग-अलग हैं, एकता और अखंडता, एकता और अखंडता, ये क्या हो गए? ये सत्ता के उद्देश्य हो गए, एकता और अखंडता सत्ता के उद्देश्य। अब हम देखते हैं कि लोक प्रभुता क्या होती है, क्योंकि संविधान की प्रस्तावना को हमको बहुत अच्छे से पढ़ना, ये एक दर्शन की भांति है और हमको पूरा संविधान समझना है। तो सबसे पहले हमने कहा था कि प्रस्तावना को अच्छे से देखेंगे, उसके एक एक शब्द को देखेंगे। हमने कहा था कि किससे शुरुआत होती है उसकी? उसकी शुरुआत होती है हम भारत के लोग। कहाँ से शुरुआत होती है? हम भारत के लोग। तो हम इस शब्द को समझ लेते हैं कि हम भारत के लोग, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब क्या होता है हम भारत के लोग का। इसको समझने के लिए हम देखते हैं कि लोक प्रभुता क्या होती है। तो हम देखेंगे हम भारत के लोग, हम भारत के लोग यानी कि इसको बोलते हैं हम जनता, और जनता को ही कहते हैं हम लोक प्रभुता। लोक लोक प्रभुता यानी कि लोग ही प्रभु हैं। लोक माने लोग, प्रभुता माने प्रभु, लोग ही ईश्वर है, जनता ही ईश्वर है। तो जो सोर्स ऑफ अथॉरिटी है, जो संविधान को शक्ति मिलती है, वो कहाँ से मिलती है? हम सबसे, हम सबसे, यानी कि हम भारत के लोग। उसको शक्ति कौन देते हैं? हम लोग देते हैं, जनता देती, भारत की जनता देती है। तो हम देखते हैं कि ये लोक प्रभुता का विचार कहाँ से आया। फ्रांस का एक विचारक है रूसो। फ्रांस का विचारक कौन है? रूसो। रूसो एक फ्रांस का विचारक है जिसने सबसे पहले लोक प्रभुता का विचार दिया था। रूसो एक फ्रांस का विचारक है और उसके विचारों का फ्रांस की क्रांति पर बहुत प्रभाव पड़ा। तो अगर प्रश्न आ जाता कि फ्रांस की क्रांति का प्रभाव भारतीय संविधान पर कहाँ देखने को मिलता है, तो हम कह सकते हैं कि प्रस्तावना पर देखने को मिलता है, क्योंकि लोक प्रभुता की अवधारणा उसमें देखने को मिलती है। और लोक प्रभुता कहाँ से आया? रूसो ने दिया। रूसो कहाँ का है? फ्रांस का। उसने कहा था कि जनता की वाणी ही ईश्वर की वाणी है। जनता की वाणी ही, जनता की वाणी ही ईश्वर की वाणी है, ईश्वर की वाणी है। ये रूसो ने कहा था कि जनता की वाणी ही ईश्वर की वाणी है। उसने कहा था कि जनता की वाणी ही ईश्वर की वाणी है। इसको हम, ये रूसो ने कहा था। क्या कहा था कि जनता की वाणी ही ईश्वर की वाणी है। तो जब जनता की वाणी ही ईश्वर की वाणी है तो ये लोक प्रभुता की ओर इंगित करता कि हमारे संविधान में लोक प्रभुता है। हम भारत के लोग, यहाँ से शुरुआत होती है। और इसको ही हमने क्या कहा था? जनता, और इसको ही हमने कहा था लोक प्रभुता। ठीक है। और हमने लोक प्रभुता के तहत किसको देखा था? रूसो को, और रूसो के उस कथन को कि जनता की वाणी ही ईश्वर की वाणी है, जनता की वाणी ईश्वर की वाणी है। ये देखा था हमने अभी। ठीक है, हम भारत के लोग, तो ये है कि हमको लोक प्रभुता देखने को मिलती है। अब इसको और गहराई में जाते हैं तो देखते हैं कि एक संविधान वेत्ता है। कौन है? संविधान वेत्ता। जब हम संविधान वेत्ता हैं तो वो ब्रिटिश के हैं और उनका नाम है के सी वियर। कौन है? के सी वियर साहब। ये संविधान वेत्ता हैं और जो इन ब्रिटेन के हैं, ये ब्रिटिश हैं, के सी वियर साहब। ये बहुत बड़े संविधान वेत्ता और इनका जो स्टडी ऑफ एरिया था, जो उनका इनका जी रिसर्च थी, वो थी कि विभिन्न देशों के संविधान को पढ़ना और उनकी तुलना करना, यानी कि तुलनात्मक संविधान इनका एरिया और स्टडी था। तो उन्होंने जब भारत के संविधान को पढ़ा तो उन्होंने पाया कि जो प्रस्तावना है उसमें लोक प्रभुता है ही नहीं। उन्होंने कहा कि लोक प्रभुता एक भ्रम है, लोक प्रभुता एक भ्रम है। किसने कहा? के सी वियर साहब ने कहा कि भारत के संविधान में लोक प्रभुता एक भ्रम है। अब मान लो किसी एग्जाम में प्रश्न आ जाता है कि भारत के संविधान में एक लोक प्रभुता एक भ्रम है, किसका कथन है? तो ये के सी वियर साहब का है। ये एक बहुत बड़े संविधान वेत्ता हैं। अभी हमने थोड़ी देर पहले देखा कि भारत की जो प्रस्तावना है, संविधान की जो प्रस्तावना है, उसमें लोक प्रभुता देखने को मिलती है कि रूसो ने कहा कि जनता की वाणी ही ईश्वर की वाणी है, तो इस प्रकार हम मान सकते हैं कि भारत के संविधान में लोक प्रभुता है। लेकिन जब हम के सी बियर साहब को देखते हैं तो वो क्या कहते हैं कि प्रस्तावना में जो लोक प्रभुता है वो एक भ्रम है, यानी कि भारत के संविधान में लोक प्रभुता एक भ्रम है। ये तो आश्चर्य करने वाली बात है कि कोई ऐसा वैसा व्यक्ति नहीं कह रहा है कि रोड चलते व्यक्ति कह रहा है, ये एक संविधान वेत्ता है, वो कह रहा है कि लोक प्रभुता एक भ्रम है। मान लो अगर आज के सी बियर साहब जिंदा होते हैं और मैं यहाँ पढ़ा रहा होता और वो आ जाते हैं, के सी बियर साहब जिंदा होते वो आ जाते यहाँ कि भारत के संविधान में लोक प्रभुता एक भ्रम है, ऐसे नहीं थे बना दिया कि, तो हम कहेंगे कि हमें तो देखने को मिलती है, हमने देखा है कि हम भारत के लोग लोक लोक प्रभुता, तो यही लोक प्रभुता होती है, तो बोलेंगे नहीं। तो जब वो नहीं बोलेंगे तो जब व्यक्ति कोई बात बोलता है किसी दावे के साथ तो वो कुछ तथ्य और तर्क प्रस्तुत करता है, वो कुछ तथ्य और तर्क प्रस्तुत करता है। हम कहेंगे उनसे कि कैसे, तो वो हमसे कुछ प्रश्न पूछेंगे, तो वो हमसे कहेंगे क्या कि संविधान सभा की ये संविधान किसने बनाया था। के सी बियर साहब हमसे पूछेंगे कि सौरभ सर ये बताओ कि ये संविधान किसने बनाया था। जब वो संविधान पूछेंगे संविधान किसने बनाया, तो हमारा उत्तर क्या होगा? हम कहेंगे कि सर संविधान सभा ने। संविधान किसने बनाया? संविधान सभा ने बनाया। तो बोलेंगे वेरी गुड, संविधान सभा ने बनाया। अब वे कहेंगे कि आगे बताओ कि संविधान सभा किसने चुनी थी, या जो संविधान सभा के सदस्य थे वो कैसे और किसने चुना था। तो हम कहेंगे कि उनका जो चुनाव हुआ था वो अप्रत्यक्ष तरीके से हुआ था, अप्रत्यक्ष चुनाव। ठीक है, हम क्या कहेंगे कि अप्रत्यक्ष चुनाव हुआ था उनका। तो बोलेंगे ठीक है, किसने चुना था, वो यहीं नहीं रुकेंगे, इसके आगे जाएंगे कि किसने चुना था, ये जो अप्रत्यक्ष चुनाव हुआ तो वो किसने चुना था। तो हम कहेंगे कि प्रांतीय विधानमंडल के सदस्यों ने, प्रांतीय विधानमंडल प्रांतीय विधानमंडल के सदस्यों ने। वो कहेंगे ठीक है, संविधान सभा के सदस्यों को किसने चुना? प्रांतीय विधानमंडल के सदस्यों ने। वो कहेंगे बहुत अच्छे, लेकिन वो यहीं नहीं रोकेंगे, वो और आगे जाएँगे। वो पूछेंगे कि इनको किसने चुना, इनको किसने चुना? जो प्रांतीय विधानमंडल के सदस्य हैं, अगर प्रांतीय विधानमंडल के सदस्यों को अगर आज से तुलना करें कि तो जो आज के एमएलए होते हैं, जो आज के विधायक होते हैं, उसी प्रकार से पहले होते थे ये प्रांतीय विधानमंडल के सदस्य। तो वो कहेंगे कि इनको किसने चुना? तो उस समय क्या था कि ब्रिटिश शासन था, ठीक है, ब्रिटिश शासन था, तो उस समय मताधिकार, जो मताधिकार था वो सीमित था, वयस्क मताधिकार नहीं था, सबको अधिकार नहीं था, सीमित था। तो सीमित में कौन-कौन लोग आते हैं? दो लोग आते हैं। एक तो आते हैं शिक्षित, कौन आते हैं? शिक्षित, और दूसरे आते हैं धनी व्यक्ति, कि जिनके पास एक निश्चित इनकम हो वो व्यक्ति वोट डाल सकता है। शिक्षित व्यक्ति जिसके पास कोई डिग्री हो, पढ़ा लिखा हो, वो व्यक्ति वोट डाल सकता है, शिक्षित व्यक्ति, ठीक है। अगर इन दोनों को उस समय देखा जाए तो ये दस परसेंट से भी कम थे। कितने से? दस परसेंट से भी कम थे। उन लोगों ने प्रांतीय विधानमंडल को चुना और उन लोगों ने किसको चुना? संविधान सभा के सदस्यों को, संविधान सभा को चुना, और उन व्यक्तियों ने क्या बनाया? संविधान। तो अब वो तर्क देते हैं कि सिर्फ दस परसेंट व्यक्तियों ने ही संविधान सभा को चुना और उसने संविधान बना दिया। तो उनको जो संविधान में उन्होंने लिखा है कि हम भारत के लोग, उनको ये नहीं लिखना था, उनको ये लिखने का कोई अधिकार ही नहीं है कि हम भारत के लोग, क्योंकि ये जो संविधान बनाया है या जो संविधान सभा के सदस्य हैं उनमें से सिर्फ शिक्षित और धनी व्यक्ति ही लोग थे, उन्होंने ही संविधान सभा के सदस्यों को चुना। तो उनको हम भारत के लोगों की बजाय लिखना था कि हम भारत के धनी और शिक्षित लोग। क्या शब्द बोला ना कि हम भारत के शिक्षित और धनी लोग, ये नहीं लिखना था कि हम भारत के लोग। तो इस प्रकार वो कहते हैं कि प्रस्तावना में, जो भारत की प्रस्तावना है संविधान की, उसमें लोक प्रभुता एक भ्रम है। ये उनका तर्क हो गया के सी बियर साहब का। ये हमारे के सी बियर साहब हैं, देख लीजिए। तो ये उनका हो जाता है। लेकिन जब हम इससे आगे सोचते हैं, क्या सोचते हैं कि हम अपने सरकार की आलोचना सुन सकते हैं, अपने लोगों की आलोचना सुन सकते हैं, लेकिन जब कोई हमारे संविधान की आलोचना करेगा तो हम ये कतई बर्दाश्त नहीं करें, क्योंकि वो एक हमारा आदर्श दस्तावेज है। उसको हमारे पूर्वजों ने बड़ी मेहनत से बनाया, वो हमारा एक आदर्श है, उस देश को संचालित करने का एक जरिया है, मूल संविधान, मूल विधान है वो। अगर उस पर कोई चोट करता है तो हमको भी उस चोट या उसके तथ्यों और तर्कों का जवाब देना होगा, वो भी अपने तथ्य और तर्क के अनुसार कि नहीं, ऐसा नहीं है, हमारे संविधान में लोकप्रभुता है और हम सिद्ध करेंगे। तो जब हम कोई सिद्ध करते हैं तो हमारे पास तथ्य और तर्क होने चाहिए, तो हम भी उसको तथ्य और तर्क के साथ कहेंगे। हम कहेंगे कि ये हम के सी बी आर साहब हैं, एक के सी बी आर साहब हैं, ठीक है। हम के सी बी आर साहब से कहेंगे कि सर ऐसा है कि जो हमारा संविधान है उसकी शुरुआत कहाँ से होती है? वो कहेंगे कि हम भारत के लोग, हम भारत के लोग। हम कहेंगे कि ठीक है सर, कहाँ से शुरुआत होती है? हम भारत के लोग। हम उनसे पूछेंगे कि हमारी जो प्रस्तावना है वो कहाँ खत्म होती, तो हम वो कहेंगे कि अंगीकृत। कहाँ से खत्म होती है? अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मर्पित। इनको ऊपर बना देते हैं हम, आत्म अर्पित। हम यहाँ के सी बी आर साहब को बना देते हैं। ये के सी बी आर साहब हैं। तो जब वो कहेंगे कि हमारे संविधान की शुरुआत कहाँ से होती है, हम वो कहेंगे अंगीकृत, अधिनियमित और आत्म अर्पित। ये तीन शब्दों से अगर आपने प्रस्तावना को अभी देखा हुआ तो इन्हीं शब्दों के साथ समाप्त होती है। हम कहेंगे ठीक है। तो जब हम अंगीकृत का अर्थ देखते हैं, अंगीकृत का होता होता है कि किसी चीज़ को बनाना, अंगीकृत कर देना। तो हमने संविधान बनाया, अंगीकृत किया। किसने बनाया? हम भारत के लोग, यानी कि जनता। किसने बनाया? हम भारत के लोग ने, ना कि शिक्षित और धनी वर्ग व्यक्तियों ने। किसने? हम भारत के लोग ने। किसी भी साहब कहेंगे ठीक है। फिर आता है शब्द अधिनियमित। अधिनियमित क्या बताता है कि हम इसको लागू करते हैं। किस पर लागू करते हैं? हम भारत के लोग।
भारत के लोगों पर लागू करते हैं। ठीक है, तो ये भी क्या हो गई? लोक प्रभुता। क्या देखने को मिल रही है? लोक प्रभुता, कि हम अपने संविधान को लागू करते हैं किस पर? भारत के लोगों पर। तो क्या हो गई? जब हम अगला देखते हैं तो अगला क्या लिखा? आत्मर्पित। हम आत्मर्पित करते हैं। हम कौन? हम का मतलब यहाँ भारत के लोग। हम भारत के लोग इसको आत्मर्पित करते हैं, ना कि शिक्षित और धनी व्यक्ति। तो इसलिए हमारे संविधान में क्या देखने को मिलती है? लोक प्रभुता। तो एक तो ये हो गया। फिर दूसरा तर्क देखेंगे, देंगे उनको केसी बी आर साहब जी को, इनको कि देखिए सर ऐसा है कि जो संविधान सभा में व्यक्ति थे वो कोई आम नागरिक नहीं थे या आम व्यक्ति नहीं थे, वो पहले से ही जाने माने हस्ती थे, पहचाने लोग थे, उनका समाज में पहचान थी उनकी, लोग उनको मानते थे, इसलिए उन्होंने उनको चुन के भेजा हम लोगों ने। जब उन्नीस सौ बावन के चुनाव हुए थे तो उसमें बहुत सारे जो संविधान सभा के सदस्य थे उन्होंने चुनाव लड़ा था और जीते थे। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि हमारे संविधान में लोक प्रभुता देखने को मिलती है। हम अब समझेंगे कि आपको इसका अर्थ समझ में आ गया होगा कि हम भारत के लोग, बहुत विस्तृत तरीके से हमने समझा कर डेढ़ सौ प्रश्न में आ जाए कि भारत के संविधान में लोक प्रभुता देखने को मिलती है नहीं, तो हम इस शब्द को बखूबी तरीके से डेढ़ सौ या दो सौ शब्दों में लिख सकते हैं। अब दूसरा आता है कि दूसरा देख लेते हैं क्या देखना है हमको। लोक प्रभुता दो देख लिए है। अब हम देखते हैं कि जो हमने देखा था कि ये देख लिया हमने, इसको हटा देते हैं हम अपन। अब बचता है कि शासन का स्वरूप यानी कि सत्ता का स्वरूप क्या होगा। तो सत्ता के स्वरूप में सबसे पहले देखते हैं हम संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न। क्या देखेंगे? संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न। तो इसको समझ लेते हैं हम, किसको समझ लेते हैं? संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न। ये सत्ता के स्वरूप में पहला पॉइंट है, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न। संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न का मतलब क्या होता है? सबसे पहले हम इसी को समझेंगे कि संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न का मतलब क्या होता है। इसको और कर लेते हैं, फिर हम प्रस्तावना को नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे क्योंकि टाइम हो रहा है, अगली CLASS स्टार्ट होनी है। तो बस इसको और समझ लेंगे। इसका मतलब होता है संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न का कि ऐसा देश जो अपने बाहरी और आंतरिक मामलों में स्वतंत्र निर्णय लेता है। ऐसा देश जो अपने बाहरी और आंतरिक निर्णय लेने में स्वतंत्र होता हो, किसी के दबाव में निर्णय न लेता हो, ऐसे देश को हम संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न कहते हैं। किसको कहते हैं? अगर हम एक लाइन में परिभाषा लिखना चाहें तो हम लिखेंगे कि ऐसा देश जो अपने बाह्य एवं आंतरिक निर्णय स्वतंत्र रूप से लेता हो, ऐसे देश को हम संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न कहते हैं। हमने इसमें दो चीजें देखी, क्या देखी? पहला देखा हमने कि आंतरिक, दूसरा देखा बाह्य। आंतरिक और बाह्य। जब हम आंतरिक देखेंगे कि इस आंतरिक में क्या-क्या चीजें आएंगी, तो हम इसको और गहराई में जाके देखेंगे तो देखेंगे कि उस देश की राजनीति, दूसरा देखेंगे उसकी अर्थनीति, और देखेंगे वहाँ का समाज। अगर कोई पूछे कि आंतरिक में क्या क्या आएंगे तो हम बोल देंगे उसकी राजनीति आ जाएगी, अर्थनीति आ जाएगी, समाज आ जाएगा, और भी चीज़ें हैं डैश डैश डैश, ये चीज़ें जो देश के अंदर संचालित, व्यापार हो गया, व्यापार अर्थनीति के अंतर्गत आ जाएगा। तो जब हम देखेंगे कि राजनीति में देखेंगे कि हमारे देश की राजनीति कैसी होगी, क्या यहाँ का शासन अध्यक्षात्मक होगा या संसदीय शासन होगा, ये कौन निर्णय लेगा? ये हम निर्णय लेंगे, हमारा देश निर्णय लेगा। अगर मान लो अभी अमेरिका के प्रधानमंत्री राष्ट्रपति कौन है? जो बाइडन साहब। अगर जो बाइडन साहब कहें मोदी जी से कि मोदी जी आप अपने यहाँ अध्यक्षात्मक शासन लाइए, तो हमारे मोदी जी का क्या जवाब होगा कि माननीय हम एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न देश हैं। मोदी जी क्या कहेंगे कि बाइडन साहब हम एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न देश हैं, इसलिए हमारा निर्णय होगा कि हम अध्यक्षात्मक शासन लाएंगे या अध्यक्षात्मक शासन लाएंगे या संसदीय शासन। ये आप नहीं तय करेंगे कि हमको क्या लाना है, ठीक है। तो मोदी जी का क्या होगा कि हम प्रभुत्व संपन्न देश हैं। अर्थनीति, जैसे अभी हमने जीएसटी लागू किया, नोटबंदी की, अब मान लो कि फिर से पुतिन साहब बोलें, जो रसिया के प्राइम मिनिस्टर हैं पुतिन साहब, वो कहेंगे कि हे मोदी जी आपने नोटबंदी क्यों की, आपने जीएसटी लागू क्यों किया, आपको नहीं करना चाहिए था, नोटबंदी से लोग परेशान हो जाते हैं, हुए हैं। फिर से क्या मोदी जी का आंसर आएगा कि हम संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न है पुतिन साहब, ये हमारे देश का आंतरिक मामला है, हम निर्णय लेंगे कि हमको क्या करना है क्या नहीं करना है। तो जो देश के अंदर हो रहा है वो निर्णय सब हमारी सरकार लेगी, हम लेंगे, कोई बाहरी सरकार नहीं लेगी, ना ही उसका कोई हस्तक्षेप होगा। ठीक है, समाज कैसा होगा, समाज में महिलाओं की स्थिति क्या होगी, रोजगार की स्थिति क्या होगी, बच्चों को क्या अधिकार होंगे, महिलाओं को क्या अधिकार होंगे। जैसे हमने अभी आयुष्मान भारत योजना चलाई, कुछ समय पूर्व हमने चलाया था जन धन योजना, तो ये सब समाज का मुद्दा है। अब इसका दूसरा पक्ष आता है बाह्य। जब बाहरी पक्ष देखते हैं तो इसका मतलब ये है कि जो अपनी बाउंड्री है, यानी कि इंटरनेशनल, अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों में, जैसे इसमें आता है, सबसे पहला आता है हमारा क्या कि मित्र देश कौन होगा या शत्रु देश कौन होगा। मित्र देश या शत्रु देश का चुनाव करना, ये हमारी संप्रभुता का क्षेत्र है। कोई नहीं कहेगा, अमेरिका नहीं कहेगा कि तुम चीन को कहो कि ये हमारा मित्र या शत्रु है, ये हमारे ऊपर डिपेंड करेगा कि हम इसको मित्र कहेंगे या शत्रु कहेंगे। फिर दूसरा आता है कि युद्ध व शांति की घोषणा। युद्ध व शांति की घोषणा, युद्ध व शांति की घोषणा, इसको तो अगर मान लो कि चीन ने हमारे बॉर्डर पे हमला किया तो हम चाहें तो युद्ध की घोषणा भी कर सकते हैं और युद्ध की समाप्ति। ये चीन निर्धारित नहीं करेगा कि क्या करना है और क्या नहीं करना है, क्योंकि हमारा बाहरी मामला, हमारी संप्रभुता का मामला है। जैसे सीपीसी का मुद्दा, हमने उसका विरोध किया, जैसे उसने चाइना ने गलवान घाटी पर, तो हमने उसका विरोध, क्योंकि ये हमारे बाह्य मामला है, हम संप्रभु देश हैं, अगर हमारी संप्रभुता पर आँच आती है तो हम इसके लिए जवाब देंगे, इसके लिए अपनी रक्षा करेंगे, क्योंकि हम एक संप्रभु संपन्न देश हैं। फिर आता है तीसरा, संधि एवं समझौते। संधि एवं समझौते, जितने भी अंतर्राष्ट्रीय संधि और समझौते होते हैं कि कौन से संधि हमको माननी है और कौन सी संधि हमको नहीं माननी है, या कौन से संगठन में हमको शामिल होना है या कौन से संगठन में हमको शामिल नहीं होना है, ये भारत तय करेगा।
कि हमको नाटो में शामिल होना है या नहीं होना है, हमको यूएन में शामिल होना है या नहीं होना है, वर्ल्ड बैंक का सदस्य बनना है या नहीं बनना, ये हमारा आंतरिक निर्णय है और ये हम लेंगे। बाह्य मामलों की हमको होना है या नहीं, ये हमारी स्वेच्छा पर निर्भर करता है, क्योंकि हम संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न देश हैं, सोवरेन कंट्री हैं। अब एक प्रश्न उठता है कि जब इसको और गहराई में जाके देखते हैं तो एक प्रश्न उठता है वर्तमान समय में जो भूमंडलीकरण का दौर चल रहा है, एक प्रश्न उठता है भूमंडलीकरण के दौर में ये जो प्रस्तावना में लिखा है संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, वो कहाँ तक प्रासंगिक है? क्योंकि ग्लोबलाइजेशन के दौर में जो संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न का जो विचार है वो कहीं ना कहीं कमजोर पड़ा है। संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न की जो अवधारणा है वो कहीं ना कहीं कमजोर पड़ी है। भौगोलिक सीमाएं कमजोर हुई हैं जब से ग्लोबलाइजेशन का दौर आया, वैश्वीकरण का दौर आया। तो अब ये प्रश्न उठता है कि क्या भारत एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न है? अगर है तो किस सीमा तक है? क्योंकि जब आप देखते हैं वर्ल्ड बैंक, यूएन, डब्ल्यूटीओ, तो इनके अनुसार हम अपने नियम और कानून बनाते हैं कि क्या नियम होंगे, हमारी अर्थव्यवस्था कैसे चलेगी, हम व्यापार कैसे करेंगे। तो ये प्रश्न उठते हैं कि हम डब्ल्यूटीओ की बात मानते हैं कि नहीं, WTO World Trade Organization, World Bank, विश्व बैंक, आईएमएफ, क्योंकि हम इनके चलते अपने आर्थिक देश की नीतियां तय करते हैं। ग्लोबलाइजेशन में विश्व एक दूसरे से जुड़ रहा है, तो इस प्रकार से हम कहते हैं। अब मान ले कि अभी आपने देखा होगा कि कई दिनों से चल रहा था कि चीनी सामान का बहिष्कार किया जाए, हम चीनी सामान यूज नहीं करेंगे, भारत सरकार को चीनी सामान पर बैन लगाना चाहिए। तो ये डब्ल्यूटीओ के अपन सदस्य हैं, तो हम ऐसे बैन नहीं लगा सकते कि हम ज़्यादा टैक्स नहीं लगा सकते क्योंकि हम ग्लोबलाइजेशन के दौर में हैं। तो एक हद तक ये कह सकते हैं कि संपूर्ण प्रभुत्व की अवधारणा वो थोड़ी सी कमज़ोर हुई है। लेकिन एक बात याद रखना कि हमने अभी जब संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न को पढ़ा तो हमने देखा कि हम किसी भी संगठन या किसी भी संधि या किसी समझौते में सम्मिलित होने के लिए बाध्य नहीं है। हम उस संगठन से उस संधि से कभी भी वापस आ सकते हैं, उससे अपन कभी भी वर्कआउट कर सकते हैं कि हमको इस सं, सम, जो संगठन उसमें नहीं रहना है, हमको डब्ल्यूटीओ में नहीं रहना है, हम अलग आ सकते हैं। जैसे अमेरिका यूनेस्को से बाहर आ गया, ठीक है, तो इसी प्रकार हम भी आ सकते हैं क्योंकि हम भी एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न हैं। हम कह सकते हैं कि हम संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न हैं, हमारे ऊपर ये बाध्यता नहीं है कि हम उपरोक्त ग्रुप में शामिल हों, क्योंकि ये आईएमएफ की बाध्यताएं थी वो हमने, बस एक मिनट, थी बाध्यताएं, क्योंकि उस समय 1991 में एलपीजी आया था और उस समय हमारे यहाँ आर्थिक संकट था और इसी के कारण चलते हमने आईएमएफ की कुछ शर्तों के साथ उनकी जो शर्तें थी उनको माना था और अपनी इकोनॉमी को ओपन किया था। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि हम आज भी वर्तमान में संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न हैं, लेकिन हाँ कुछ हद तक ये अवधारणा कमज़ोर पड़ी है क्योंकि ग्लोबलाइजेशन का दौर है, विकास का दौर है। यहाँ ग्लोबल ग्लोबलाइजेशन ग्लोबलाइजेशन से ग्लोबलाइजेशन की ओर बढ़ रहे हैं, तो ये हमारी संप्रभुता है। और आज हम इस लेक्चर को यहीं समाप्त करते हैं और आशा करते हैं कि आपको ये बहुत अच्छे तरीके से समझ में आएगा। इसके जो बाकी के शब्द हैं वो हम अगली CLASS में देखेंगे कि समाजवाद क्या होता है और जो भी अन्य अवधारणा है उनको अगले लेक्चर में हम बहुत अच्छे तरीके से, बहुत डीप तरीके से समझेंगे। नमस्कार, सत श्री अकाल, जय हिंद। और आज सभी को जन्माष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएं, बहुत बहुत शुभकामनाएं। आशा करते हैं कि आप सब लोग सह परिवार घर पर अच्छे होंगे, इस कोरोना काल में घर रहें, सुरक्षित रहें। और हमारा जो चैनल है यूट्यूब ONO Study, इसको सब्सक्राइब करें और हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि जो आपके लाइक, शेयर और जो कमेंट्स होते हैं वो हमें एक ऊर्जा देते हैं। जैसे एक कवि के लिए तालियां उसका एक उत्साहवर्धन करती हैं, वैसे ही हमारे लिए आपके लाइक, शेयर और कमेंट्स एक ऊर्जा की भांति, एक पेट्रोल की भांति, एनर्जी ड्रिंक की भांति काम करते हैं, जो हम आपको अच्छे से पढ़ा सकें, अच्छे से कॉन्सेप्ट दे सकें। तो उम्मीद करेंगे कि आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। धन्यवाद, थैंक यू।